मोदी सरकार डायरेक्ट Tax Collection को बढ़ाने की लगातार कोशिशें कर रही है, लेकिन इसका कोई खास असर नहीं देखने को मिल रहा। बता दें कि चालू वित्त वर्ष एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से इकतीस मार्च दो हज़ार बीस के दौरान Tax Collection तय लक्ष्य के पचास फीसदी से कम हुआ है। खबरों की मानें तो केंद्र सरकार को अब छह लाख करोड़ रुपए डायरेक्ट Tax Collection के रूप में मिले हैं। बता दें कि सरकार की ओर से इस बार तेरह दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए के Tax Collection का लक्ष्य रखा गया है। वहीं सरकार को अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए अगले चार महीने में सात दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए का Tax Collection करना होगा। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर board C B D T के चेयरमैन पी सी मोदी का कहना है कि साल की शुरुआत में हमें तेरह दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए के Tax Collection का लक्ष्य दिया गया था। इसमें से अब तक छह लाख करोड़ रुपए जुटाए जा चुके हैं। उन्होंने आगे कहा, Tax Collection को लेकर प्रयास किए जा रहे हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि निर्धारित लक्ष्य को हासिल कर लेंगे। सी बी डी टी प्रमुख ने कहा कि करदाताओं को काटे गए टैक्स की वापसी सुगमता के साथ हो रही है। बीते वित्त वर्ष की तुलना में रिफंड को बीस फीसदी बढ़ा दिया गया है। उन्होंने कहा कि हम करदाताओं को बेहतर सेवा देने पर जोर दे रहे हैं। ऐसे में टैक्स पेयर सर्विसेज पर विशेष तौर पर ध्यान देने के लिए बोर्ड में एक सदस्य की नियुक्ति भी की जाएगी। बता दें कि Tax Collection के ये आंकड़े ऐसे समय आए हैं जब सरकार को आर्थिक मोर्चे पर लगातार झटके लग रहे हैं। इसके पहले rating agency Moody's Investor Service ने चालू वित्त वर्ष के लिए जी डी पी ग्रोथ का अनुमान घटा दिया है। बता दें कि इससे पहले एजेंसी ने जी डी पी ग्रोथ का अनुमान पाँच दशमलव आठ फीसदी लगाया था, जिसे अब शून्य दशमलव जीरो दो फीसदी घटाकर पाँच दशमलव छः फीसदी कर दिया है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.